तो बीजेपी कर्नाटक में हार गई, आपको ऐसा लगता है? बीजेपी जानबूझकर हारी है कर्नाटक, क्योंकि उसको आगे 2024 का चुनाव जीतना है। आपको अगर लगता है कि कांग्रेस कर्नाटक में जीत गई तो ये भी एक तरह का भ्रम है, क्योंकि ये एक तरह की सेटिंग है। आगे आपको बता दें कि सिर्फ कर्नाटक ही नहीं, आगे जो इलेक्शन आने वाले हैं, जिसमें राजस्थान है, जिसमें मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है, जिसमें मध्य प्रदेश में बीजेपी का हारना लगभग तय है, क्योंकि ये सेट हो चुका है। कारण यह है कि मध्य प्रदेश में भी अब शिवराज का कद बढ़ जाएगा अगर बीजेपी मध्य प्रदेश का चुनाव जीतती है। शिवराज सिंह चौहान का कद बढ़े, ये कोई भी उस पार्टी के, खास तौर से बीजेपी के जितने भी ब्राह्मण नेता हैं, जितने भी बड़े नेता हैं यहाँ के मध्य प्रदेश के, वो बिल्कुल नहीं चाहेंगे कि शिवराज सिंह का कद अब ऊंचा हो, क्योंकि अब उसका, उनका जो कद है वो कम करना उनके लिए बहुत ज़रूरी है, जैसे कर्नाटक में येदियुरप्पा के साथ में किया गया है। तो अगर कोई ये मान रहा है कि वाकई कांग्रेस जीती है और अपने घोषणा पत्र में किए गए वादों के वजह से कर्नाटक में कांग्रेस जीती है, तो फिर अब आपको ये भी मानना पड़ेगा कि इसका मतलब ये है कि कर्नाटक के लोग बजरंग दल पर बैन चाहते हैं। क्या वाकई ऐसा है? और अगर EVMM में सेटिंग करके बीजेपी ने कांग्रेस को वहां पर जिताया है, तो आपको ये भी मानना पड़ेगा कि बीजेपी भी वहां पर बजरंग दल को बैन करना चाहती है, यानी या ये फिर ये, ये भी कह सकते हैं कि बजरंग दल पर वो थोड़ा सा लगाम लगाना चाहती है। हो सकता है कि ये हो। बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि चूंकि बच्चा रो रहा था, यानी ये कहें कि राहुल गांधी चूंकि काफ़ी ज़्यादा मेहनत कर रहे थे, तो थोड़ा सा पुचकारा गया है, थोड़ा सा उसे लॉलीपॉप दे दिया गया है। ख़ास तौर से बीजेपी के जो आईटी सेल के जो लोग हैं वो यही बात कह रहे हैं। और अगर ये सच है तो फिर आपको ये भी मानना पड़ेगा कि इसका मतलब साफ है कि बीजेपी भी बजरंग दल पर बैन या फिर उस पर लगाम लगाना चाहती है। क्या ये सच है? और अगर ये सच है तो फिर बजरंग दल में शामिल लोगों को ये बात समझ लेनी चाहिए। दूसरी बात ये कि कर्नाटक में अगर कांग्रेस जीती है तो क्या वो बजरंग दल पर बैन लगाएगी? ये भी सवाल बहुत बड़ा है, क्योंकि इससे ठीक पहले गृह मंत्री, देश के गृह मंत्री अमित शाह ये कह चुके हैं कि अगर कर्नाटक में कांग्रेस जीती तो दंगे होंगे। वो किसके माध्यम से करवाएंगे या फिर कौन कर सकता है, ये सब उन्हीं को पता है। लेकिन अगर ऐसा है तो फिर क्या वाकई बजरंग दल पर बैन लगाया जाएगा? क्योंकि दंगे और बजरंग दल का बहुत ही नज़दीकी रिश्ता है, हमेशा से ऐसा होता रहा है। बहरहाल जो भी है, इस वक्त तो कर्नाटक में कांग्रेस जीत का जश्न मना रही है। वहीं सोशल मीडिया पर भी ये बात बहुत गजब तरीके से कही जा रही है कि जो बीजेपी है वो कर्नाटक हार गई या दक्षिण से अब हार की शुरुआत हो गई है, या फिर वहाँ पर मोदी का नाटक नहीं चला, ये भी बात कही जा रही है सोशल मीडिया पर। देखना ये होगा कि आगे जिस तरह से राजस्थान में या फिर बाकी जगहों पे, हिमाचल में भी जिस तरह से ओल्ड पेंशन ओपीएस की बात कही गई थी, क्या उन वादों को पूरा किया गया है? क्या जो यहाँ पर वादा किया गया है प्रमुख रूप से जिस पर विवाद भी हुआ था कर्नाटक में, क्या इस वादे को वो पूरा कर पाएंगे? ये भविष्य दिखाएगा। लेकिन इस रिजल्ट में एक बात तो साफ है कि आगे का जो चुनाव है, आने वाले चुनाव है, खासतौर से मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़, राजस्थान, इसकी झलक आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है, क्योंकि इस एक चीज़ के माध्यम से मोदी जी भविष्य का 24 का चुनाव सेट करने जा रहे हैं। वो आपको यकीन दिला देंगे कि ईवीएम बिल्कुल ठीक ठाक है, क्योंकि कर्नाटक में इस बार देखा गया कि लोगों ने ईवीएम को फोड़ा है, चुनाव में वोट डालते समय ईवीएम फोड़ी गई है। तो ये अगर होने लगा है तो इस पर विश्वास जमाना, लोगों की बात को गलत ठहराना कि ईवीएम में कोई दोष है, और ख़ास तौर से चुनाव आयोग की जो विश्वसनीयता है उस पर भी मुहर लगाने की बात जो है यहाँ पर साबित हो जाएगी। ये उन्होंने एक तीर से कई निशाने साध लिए हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।